Good evening, पढने पहले fractions का addition और subtraction पड़ लिया था, fractions के type पड़ लेती हैं, ठीक है रख, कितने तरह के होते हैं और उनको अपन但 Mixed No.E. से improper में किस तरह से बतलेंगे और improper में किस तरह से बतलेंगे ठीक है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको description box में मिल जाएगा तो वहां से भी आप उसको देख सकते हैं आज अपर उसी के आगे fraction का multiplication और division अपन किस तरह से करते हैं वो देखेंगे ठीक हैं अब सबसे पहले multiply देखो multiplication और division बहुत easy है अब जैसे for example अपन multiply करना हो सबसे पहले अपन multiplication देखेंगे कि fractions का multiplication अपन किस तरह से करते हैं तो यहाँ पर अगर अपने पास यह fraction है 2 upon 3 into 4 upon 5 अगर आपको इनका multiply करना है हम मंटुकिलिकेशन में सीधा आपको numerators का मटुकिप्ला कर देना है और compromis का आपस में multiplication कर देना है जैसे यहां पो 2 अपन 3 का multiply 4 of 5 से करना है तो इपर 2 और 4 का multiply करना है 2 into 4 अपन कर देना है और नीचे denominators का आपस में multiply कर देना है 3 into 5 ठीक है तो यह answer आ जाएगा जो ऊपर 2 into 4 8 और नीचे 3 into 5 कितना आ गया 15 इस answer अब देखो यहां पर 8 upon 15 क्या है proper fraction है because numerator is less than denominator यानि जो अंच है वो हर से छोटा है ठीक है second अब एक और अपन mix number का देख लेते हैं 2 & 2 upon 3 into 3 & 4 upon 7 कि अब में यह दोनों mix number उनका multiply करना है तो इनका multiply किस तरह से करते हैं यहां पर कुछ नहीं करना है पहले इन दोनों को हमें mix number को किसमें change करना है इंप्रॉपर में उसके बाद हमें इन दोनों का multiply करते हैं 3 & 2 का multiply करना है 3 into 2 6 आया 6 जो आया उसमें open numerator add कर दो 3 2 जा 6 6 plus 2 is equal to 8 तो 8 upon 3 हो गया into उसी तरह इसको change करो 3 & 4 upon 7 को यहां पर इन दोनों का multiply करेंगे 7 into 3 यानि 7 3 कितना होता है 21 और 21 जो आया उसमें यह 4 add कर देना है 25 25 upon 7 हो गया ठीक है अब हमें इन दोनों का multiply करना है तो multiply सिधा है उपर numerator में numerator का करना है और denominator में denominator का multiply करना है तो उपर-उपर multiply 8 into 25 और नीचे 3 into 7 तो 25 into 8 कितना हो जागा यह 200 और 3 into 7 कितना हुआ 21 इस आंसर अब यह इंप्रॉपर में है जैसे mix number का अगर जनरल ही multiply करते है तो आंसर भी mix number में आना चाहिए तो 200 अपन 21 को अपन mix number में कैसे चेंज करेंगे 200 को हमें 21 से divide करना है कितनी बार जाएगा 9 10 ठीक है ना 21 9 का multiply करो 9 9 to the 181 89 आया 189 कर दो कितना remaining 11 तो अपन किस तरह से लिखते हैं देखो यहां से यह लिखना है यह चलना है तो यह 9 9 11 अपन 20 दिजिस आंसर उसी तरह अगर यहां पर सपोस्स तीन फ्रेक्शन हो और उनका multiply करना हो में तो भी अपन इसी मेथर से करेंगे उपन निचाहिए अब यहां पर यह गहेगी अपन काड़ भी सकते जैसे सपोस्स करो अगर अपने पास इस तरह से फ्रेक्शन है अगर कटता है तो काटना है जैसे थर्ड क्वेस्चन है वन अपन फाइव टैन अपन इलेवन इंटू बाइ थ्री अब सपोस्स हमें इसका multiply करना है यहां पर तीन होगा तो अपन क्या करेंगे पहले नुम्रेटर नुम्रेटर का multiply कर दो ठीक है तो वन इंटू 10 इंटू तो वन इंटू 10 इंटू उपर वालों प्री निचे डिनूमिनेटर का multiply करना आपको फाइव इंटू 11 इंटू अब उपर नीचे cancel होते हैं तो करने हैं जैसे यह 10 और 5 यह दोनों cancel हो रहे हैं ठीक है दोनों same table 5 की टेबल में आते हैं ठीक है ना तो इनको 5 की टेबल से अपन काट सकते हैं तो 5 में 5 का division 1 काट के 1 कर देना इसमें 5 का division करो कितनी बार जाएगा ठीक है ना यानि देखो 5 और 10 दोनों 5 की टेबल में आते हैं तो अपने इन दोनों को 5 से डिवाइड करके फिर लिख देंगे तो 5 में 5 का डिविजन 1 तो काट के 1 लिख देना है और 10 में 5 का डिविजन 2 अब कोई कट नहीं रहा है यहां उपर-उपर मत काट देना है उपर न और 4 और नीचे देखो 311 और 1 बचा तो 3 into 11 33 33 बहाँ 1 का तो 33 इस तरह से अपन यह मल्टीप्लाइ करते हैं अब अब डिविजन देखते हैं कि डिविजन किस तरह से करते हैं ठीक है ना नेक्स्ट यह मल्टीप्लाइट हो गया और अब पढ़ेंगे फ्रैक्शन का हैं 2 by 3 divided by 4 by 5 अब मैं suppose 2 upon 3 को divide करना है 4 upon 5 से तो यहां पर देखो डिविजन सौल नहीं होता है डायरेक्ट सौल नहीं होगा आपको पहले इस डिविजन को मल्टीप्लाइट में चेंज करना है उसके बाद आपको इसको सौल करना ठीक है अब मल्टीप्लाइट में कैसे चें करना है 2 upon 3 कि अब यह डिविजन को में मल्टीप्लाइट में चेंज करना है ठीक है मल्टीप्लाइट में जैसे चेंज करेंगे तो यह जो बाद वाला फ्रेक्शन है उसका रैसिप्रोकल हो जाएगा रैसिप्रोकल का मतलब उल्टा तो इस बाद वाले फ्रेक्शन को आपक इन्टू में जैसे ही चेंज करो हुए तो बाद वाला जो फ्रेक्शन इसको उल्टा कर देना है अब यहां पर सिंपल इसके बाद का प्रोसेस आपके जो मल्टिप्लाइ का है वही चलेगा तो देखो टू में 5 का 2 इंटू 5 और 3 इंटू 4 diagnosticar me denominator का तो यहां पर देगो 2 और 4 कट रहे है जो कट रहे है उनको cancel करने तो दोनों 2 की टेवल में आते हैं तो 2 की टेबल में 2 आता है 1 टाइम 2 की टेबल में 4 आता है 2 टाइम ठीक है अब देखो उपर क्या बचा 5 इंटू यहां पर 1 हो गया यह 5 इंटू 1 5 और 3 इंटू 2 3 इंटू 2 मेंस 6 तो इस तरह से डिविजन आपको करना यानि multiply और डिविजन बिल्कुल easy है comparatively addition subtraction से because उसमें LCM लेना पड़ता है और वह प्रोसेस क्या हो जाता है लंबा हो जाता है अब यहां यह 556 आगया उसी तरह मिक्स नंबर में भी मिक्स नंबर में आपको पहले मिक्स नंबर को इंप्रोपर में चेंज करना है दैन उसको इसी तरह से अपन करेंगे जैसे सब्सक्रों अपने पास सेवन एंड हाफ डिवाइड बाई थी एंड थी अपन फूर अब हमें यह डिवीजन करना है तो अपन क्या करेंगे यहां पर देखो पहले इस मिक्स नंबर को इंप्रोपर में चेंज करो यहां पर कैसे चेंज करेंगे इन दोनों का मुल्टिप्लाइट टू सेवन आ फोर इसको चेंज करो तो 4 x 3 पहले इन दोनों का मुल्टिप्ला है जो आंसर आएगा उसमें उपर 3 एड कर देना है तो 4 x 3 12 12 में 3 एड किया तो 15 15 अपन 4 ठीक है अब कैसे सोल करना है डिविजन डैरेक होता नहीं इसको पहले मुल्टिप्लिकेशन में चेंज करने मुल्टिप् इसको फ्रेक्शन में वो उल्टा हो जाएगा यानि 4 upon 15 हो गया ठीक है 15 upon 4 का क्या हो गया 4 upon 15 हो अब यहां देखो अब उपर उपर यह मुल्टिप्ला करो 15 into 4 और नीचे डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर को 2 into 15 अब यह दो 15 15 उपर नीचे कैंसल 11 आगिया दोनों 15 की टेबल से वन टाइम और यह भी यहां पर दूसरा यह चीज है कि देखो 4 upon 2 यह दुनों 2 की टेबल से डिवाइड हो रहे हैं तो इसमें 2 का डिविजन 1 और इसमें 2 का डिविजन 2 यानि देखो अब 2 बाकी सब 1 1 है तो इसका आंसर only 2 इस तरह से भी लिख सकते हैं और 2 upon यह 1 भी ल 4 upon 1 means 4 5 upon 1 हो तो वो 5 तो इस तरह से पुन फ्रेक्शन का मुल्टिप्लाय और दिविजन करेंगे तो